नमस्कार दोस्तों दोस्तों यदि आपने भी अपने voter id card के अंदर कोई नया चेंजिंग किया है या फिर आपने नया voter id card ही के लिए अप्लाई किया है ऑनलाइन अपने मोबाइल के माध्यम से, ठीक है, और आपको स्टेटस में शो कर रहा है कि योर एपीके generated, मतलब एपीके generated हो चुका है, लेकिन जब आप इसको सर्च करते हैं डाउनलोड करने के लिए नया वाला अपना मतलब voter id card या फिर आपने जो पहली बार डाउनलोड करना चाहते हैं अपना voter id card, तो आपको No Record Found बताता है या फिर आपकी पुरानी वाली डिटेल ही अभी शो कर रहा है, नई वाली जो आपने अपडेट किया है अभी तक अपडेट नहीं हुआ है। तो दोस्तों इसका सॉल्यूशन क्या है, ये ऐसा क्यों होता है, आपको सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ, जानकारी देने वाला हूँ। यदि आपको भी जानना है तो हमारे वीडियो के साथ शुरू से लेकर अंत तक बन रहेगा। तो दोस्तों मैं हूं प्रकाश चौबे और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Choubey Ji Technical. दोस्तों चलिए आज की जो कमाल की वीडियो है शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको देखिए यहाँ पर अपने वोटर हेल्पलाइन करके जो ऐप आता है, जैसा आपके जैसा कि आपको पता ही होगा, तो इस ऐप को ओपन करना है। जैसे हम ओपन करते हैं और अपना स्टेटस देखते हैं, आपको देखिए दिखाते हैं। जैसे हम इसके ऊपर एक्सप्लोर पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे स्टेटस, यहाँ पर तो जैसे आप स्टेटस पर चेक करते हैं, यहाँ पर देखिए मैं आपको एक voter id card का स्टेटस दिखाता हूँ जिसके अंदर मैंने कुछ चेंज किया था, मतलब विधानसभा क्षेत्र और एड्रेस को चेंज किया था। उसमें आपको epic generated में सब कुछ सही दिखा रहा है। जैसे देखिए एक ये है, इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ एंड क्लिक करके यहाँ पर देखिए हम स्टेट और इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। आजकल ये मतलब स्टेटस देखने का तरीका बदल गया है, पहले बस रेफरेंस आईडी नंबर डालो और स्टेटस चेक हो जाता था, लेकिन अब अलग हो गया है। अब यहाँ पर देखिए आप, आपको दिखाई दे रहा है यहाँ इतने तारीख को मैंने सबमिट किया था, ठीक है, दस तारीख को सबमिट किया, बीएलओ अपॉइंटमेंट हो गया, फील्ड वेरीफाइड भी बीस तारीख को हो गया, उसके बाद एक्सेप्ट भी छब्बीस तारीख को हो गया एंड मेरा एपिक जनरेट भी हो चुका है। लेकिन दोस्तों मेरा एपिक generated क्या हुआ था ना, फिलहाल देखिए मैंने जो इस नाम को मतलब विधानसभा क्षेत्र मैंने ये वाला किया है अभी फिलहाल, ठीक है। लेकिन जब मैं इस एपिक नंबर को डाउनलोड करना चाहता हूँ या फिर देखना चाहता हूँ कि चेंज हुआ कि नहीं हुआ, तो उसके अंदर मेरा विधानसभा क्षेत्र अभी ये नहीं दिखा रहा है, पुराना वाला ही दिखा रहा है। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, बैक चलता हूँ, आप देखिए यहाँ पे पढ़ लीजिए नाम, ये विधानसभा क्षेत्र मैंने नया अपडेट किया, ठीक है। वापस चलता हूँ एंड यहाँ पे हम सर्च करते हैं अपना, इसके ऊपर क्लिक करके एंड यहाँ पे सर्च बाय एपिक नंबर, इसके द्वारा हम सर्च करते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैंने अपना एपिक नंबर दर्ज करके यहाँ पे सर्च पे क्लिक किया। जैसे मैं सर्च पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पर देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा, अभी देखिए यहाँ पर असेंबली कंस्टिट्यूएंसी मतलब मेरा विधानसभा क्षेत्र पुराना वाला ही शो कर रहा है। देखिए ये नाम दिखा रहा है और मेरे नाम क्या करवाया है, ये करवा दिया है, ठीक है, जो ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा चेंज हुआ जस्ट अभी छब्बीस तारीख को ही एपिक जनरेट हुआ है, नया मतलब अपडेट हुआ है, बट या फिर भी अभी अपडेट नहीं दिखा रहा है। ये तो हुआ अपडेट केस, मतलब मेरा पुराना आ, कोई voter id card था और मैंने उसमें चेंजिंग करने के लिए अप्लाई किया था तो मेरा एपिक generated दिखा रहा है, बट वहां पर अभी मैं सर्च कर रहा हूं तो No Record Found, मतलब कहने का अर्थ है कि पुराना वाला ही शो कर रहा है। आपके केस में हो सकता है No Record Found मतलब सर्च बता रहा हो, क्योंकि आपने नया voter id card बनाने के लिए अप्लाई किया था। तो कुल मिलाकर दोस्तों दो कहने का अर्थ है कि यदि आपका यहाँ पर ऐसे शो कर रहा हो, ये पूरा लास्ट में एपिक generated शो कर रहा हो, तो आपको बिल्कुल भी घबराने को सकता नहीं है। यदि आप कहीं से दूसरी ओर जाके चेक कर रहे हैं, डाउनलोड करना चाहते हैं कि मेरा अब दिखा रहा है कि नहीं दिखा रहा है, पुराना वाला पुराना वाला अपडेट हो चुका है कि नहीं हो चुका है, नया, और यदि आपने नया voter id card बनाया है तो आपका voter id card download क्यों नहीं हो रहा, No Record Found बता रहा है, तो आपको बिल्कुल भी टेंशन हो सकता नहीं है। ये जो चीज़ दिखा रही इसका अर्थ कुछ और होता है। इन्हें कहने का अर्थ ये होता है कि जो आपने एप्लीकेशन इनको ऑनलाइन डाला था उसमें से इन्होंने पहले इस दिन सबमिट दिखाया, फिर ये बी एल ओ अपॉइंटमेंट करते हैं, जो आप मतलब आपने एड्रेस जो डालते हो ना उसके हिसाब से बी एल ओ अपॉइंट होता है, उसके बाद फील्ड वेरीफाइड होता है, उसके बाद एक्सेप्ट होता है। एक्सेप्ट कहने का अर्थ ये हुआ कि आपका जो एप्लीकेशन है उसे जांच कर लिया जाता है और कि हाँ आपने जो भी चीज़ें दिया है सब कुछ दस्तावेज डॉक्यूमेंट सब कुछ सही है, यानी कि हम आपके दस्तावेज को अब स्वीकार करते हैं एंड आपका एपिक को जनरेट कर दिया जाता है। मतलब यहाँ पर आपका voter id card number ये है, ये हम बता रहे हैं। लेकिन दोस्तों क्या होता है, इनकी जो वेबसाइट है उस वेबसाइट पर जब आप जाके डाउनलोड करना चाहोगे अपना voter ID card number, voter ID card, या फिर देखना चाहोगे ऑनलाइन ही, तो वहां पर वेबसाइट के ऊपर अपडेट करने में, तो वेबसाइट के ऊपर आपके voter id card को चढ़ाने का टाइम जो होता है ना वो शायद 15 से 25 दिन तक लग जाता है लगभग, ठीक है। यानी कि जिस तारीख को आपका एक्सेप्ट हुआ है उसके बाद 15 से 20 दिन आपको टाइम लगेगा। यहाँ से, यहाँ से 20 दिन नहीं, इसके यहाँ से 20 दिन, ठीक है। 26 तारीख को मेरा हुआ है तो अब 20 दिन जोड़ लो, जो उसके 20 दिन के बाद ये मेरा उसके अंदर एक्सेप्ट हो जाएगा। कहने करते कि मेरा online voter ID card online हो जाएगा। मैं जब चेक करूंगा ना तो सब कुछ सही दिखाएगा और आपका कोई नया voter id card है वो भी आपको ऑनलाइन दिखाने शुरू हो जाएगा, No Record Found नहीं बताएगा। लेकिन इसका अर्थ ये हुआ कि आपका सारा काम कंप्लीट हो चुका है, बिल्कुल भी घबराने हो सकता नहीं है, आपका काम हो चुका है, आपका voter id card बन चुका है, आपका voter id card update हो चुका है, ठीक है। तो आपको इस तारीख से आपको 20 दिन तक और वेट करना है ताकि आपका voter id card को ऑनलाइन वेबसाइट पर चढ़ा दिया जाए, ठीक है। बाकी ये जो काम होता है केवल फॉर्मेलिटी और फॉर्म को चेक करने वाला सिस्टम होता है। उनके जो ऑफिसर होते हैं वो चेक करते हैं और उधर से जैसे चेक कर लेते हैं यहाँ पर हमें टिक दिखा देता है कि हाँ चेक हो गया है, आपके एप्लीकेशन को अब एक्सेप्ट कर लिया गया है, अब आपके एपीके को हम ऑनलाइन कर देंगे। तो ऑनलाइन जो होता है ना वो काफ़ी थोड़ा टाइम लग जाता है, ठीक है, 15 से 20 दिन लगेगा। तो दोस्तों आपको यही कन्फ्यूजन था जो मैंने आपको इस वीडियो में दूर करने की कोशिश की है, आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। और दोस्तों आपको इसके अलावा कोई समस्या आ रही हो voter id card से रिलेटेड तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने सुझाव को रख सकते हैं, या फिर आप हमसे डायरेक्ट Instagram पर भी संपर्क कर सकते हैं, नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो आपको बहुत धन्यवाद, और नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना चाहिए, क्योंकि आने वाले फ्यूचर में कुछ इस प्रकार की वीडियो लेकर आने वाला हूँ जो सीधा तौर पर आपके लिए हेल्पफुल साबित हो पाएंगी। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।